दोस्तो पाकिस्तान की हालत हो गई है खस्ता यहां तक कि ऐसी हालत हो गई है कि वो कुछ कर नहीं पा रहा है यहां तक कि उसका चड़ी बड़ी फ्रेंड चाइना भी धुठकारने लगा है यहां तक कि उसके पास ओप्षन नहीं बचा है कहीं और भीक मांगने का वैसे दोस् करज उसे लेना पर रहा है लेकिन इन दिनों इससे भी बड़ी मुश्किल आखडी हुई है इमरान खान सरकार पर जिहां बात कर ली जाए तो इमरान खान पर एक और बड़ा दबदवा पैदा हुआ है वो भी अपने ही लोगों के कारण जिहां आपको बता दें कि फरांस के जो प्रेसिडेन्ट हैं मेकरॉं उन्होंने एक ऐसा दे दिया था इसलाम पर जिहां बात कर लिग जाए तो इसके बाद से पुरी दुनिया भर में इसलाम की तरफ से जहां जहां भी श्लाम को इसलामिक कंट्रीज थी वह सभी ने फ्रांस का विरोद करना स्टार्ट कर दिय था फ्रांस को भाइकॉट करना स्टार्ट कर दिया था लेज़िक यह वो इरान हो इराग हो जितनी भी इसलामीक करीज थिए उससभी ने फ्रांस का पुर्जोर विरोद किया था जिसके बाद फ्रांस और उन सभी कंट्रीज के बीच फिर इस बात का सुलेह हुआ बातचीत हुई उसके बाद ये सारी कंट्रोवर्सियल चीजें जो हैं सुसाइड में कर दी गई और मामला सांथ हो गया लेकिन दोस्तों पाकिस्तान वही का वहीं अटका रहा और यहां तक कि पाकिस्तान में एक पार्टी ठीज इसने काफी पुर्जोर विरोध किया इमरान खान सरकार नहीं चाहती थी कि वी रोध करें क्योंकि आपको बता दे कि फ्रांस से पाकिस्तान ने तकरीवने 11.4 या 5 बिलियन डॉलर जिहां 11.4 या 5 बिलियन डॉलर पाकिस्तान ने लोन ले रखा है जब दुनिया भर में IMF के द्वारा भी जब लोन देने से मना कर दी जाती है किसी कंट्री को यानि कि ऐसे हालात हो जाते हैं कि किसी कंट्री का एकोनोमिक क्राइस से जूज रहा होता है और इसमें क्यों भी कंट्री से किसी भी तरह का लोन कर्ज देने से साफ इंकार कर देता तो ऐसी स्थिती में जब आएमेफ भी इसे किसी पी तरह का कर्द देने से मना कर देती है तब उस जाके पेरिस कलब जो की फ्रांस की है उन्होंने पाकिस्तान को लोन दिया था तकरीव ने गिराइद दसनुबर चार बिलेंड डॉलर का 11.4 बिलेंड डॉलर का है और इससे मे ली जाए ये कहा जा रहा है कि आप फ्रांस के इंबेजडर को वापस फ्रांस बेज़ दीजिए यानि उनका ये कहना था कि फ्रांस के साथ आप सारा रिलेशन खतम कीजिए और फ्रांस के साथ हमारा कोई भी रिलेशन नहीं रहेगा और फ्रांस के इंबेजडर को वापस प्रांस बेखते हैं, तो इसका मतलब है कि फ्रांस से, उनका सारा relation खतम हो जाएगा। वैसे आपको बता दें कि France बीटो पावर से लेसी UNSC का पर्मानेंट मेंबर है और ऐसे में France के साथ रगर पाकिस्तान का रिलेशन खतम होता है तो ऐसे में पाकिस्तान को काफी बड़ा नुकसान उठाना पर जाएगा और ऐसे में हाली में इतनी हालत भी नहीं है पाकिस्तान की कि वो फिलाल France का करजा भी वापस कर सके करजा भी चुका पाए तो ऐसे में दोस्तो अब इमरान खान सोच रहे हैं इसके लिए मिटिंग गुला रहे हैं और बैठक कर रहे हैं और यहां तक कि वो पार्टी जो कि France के President Emeril Macron का विरोध कर रही थी उसके मिंबर को जो लीडर था उसको जेल में यहां तक डाल दिया गया उस पार्टी को बैन कर दिया गया फिर भी हालात सही नहीं हो रहे हैं तो दोस्तो इस तरह की situations बनी हुई है और ऐसे में फ्रांस के साथ पाकिस्तान अपना relation खतम नहीं करना चाता और वहीं दूसरी तरह पाकिस्तान में उस विपरित हालात पैदा हो चुके हैं वहीं फ्रांस जो है सोहाली में उन्होंने अपने 15 डिप्लोमेट को वापस बुला लिए हैं पाकिस्तान से और यहां तक यह उपनि लोगों को यह कहा है कि जल्द से जल्दी पाकिस्ता चोर कर वापस फ्रांस से ले आएं यानि कि पाकिस्तान और फ्रांस का जो रिलेशनसिप है वो तूटने के कगार पे है तो दोस्तों इस तरह के हालात पैदा हो गए हैं वहीं इमरान खांड सरकार फिराल कर्ज चुकाने में सक्षम नहीं है और वहीं उसे कोई कर्ज देने को क्या करें वैसे दोस्तों इस तरह का सिच्विशन पैदा हो गया है और साथी फ्रांस की बहुत सारी एसी कंपनी जो की पाकिस्तान में बिलवस्तित है और वहां पर अपना बिजनस करती है अगर वो चली आती है फ्रांस की कंपनी अगर पाकिस्तान छोड़ कर तो ऐसे में यह होगा कि पाकिस्तान में बिरुजगारी और और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी और हालात और भी ज़्यादा पाकिस्तान की खाड़ाब होने वाले हैं तो दोस्तों ऐसे में चाइना ने भी पाकिस्तान को कर देने से साफ इंकार कर दिया है यानि कि चाइना ने में वक पर ही पाकिस्तान को धोखा दे दिया है और इसलिए इमरान खान सरकार किसी तरह से फ्रांस के साथ relations बना कर रखना चाते हैं और इसलिए वो पाकिस्तान से फ्रांस के इंबेश्टर को जाने नहीं देना चाते हैं वैसे फ्रांस ने अपने 15 डिपलोमेट फिलाल बुला लिए हैं और साथे अपनी लोगों को भी बोला है कि जल्द से जल्द पाकिस्तान वो छोड़ दें और जल्दी से वापस फ्रांस चले आएं तो ईस तरह से अब पाकिस्तान की हालत पतली हो गई है वैसे दोस्तों यह पाकिस्तान को